पंजाब में कांग्रेस को बड़ा राजनीतिक झटका लगा है। पंजाब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे पूर्व मंत्री मनप्रीत सिंह बादल ने बुधवार को कांग्रेस का हाथ छोड़ बीजेपी का दामन थाम लिया। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और बीजेपी राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग ने बादल को पार्टी मुख्यालय में बीजेपी की सदस्यता दिलाई। कांग्रेस छोड़ने की वजह बताते हुए मनप्रीत बादल ने कहा कि ऐसी पार्टी में काम कैसे किया जा सकता है जहां नेता आपस में ही लड़ते रहते हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कई धड़ों में बटी हुई पार्टी है, जहां हर धड़े के नेताओं के बीच पद बांट दिया जाता है और वो आपस में लड़ते रहते हैं।
मुश्किल ये थी कि how can you operate in a party which is at war with itself अपने साथ ही जंग है। धड़े बने हुए हैं, जो चार पांच धड़े होते हैं, एक को लीडर ऑफ ऑपोजिशन बना देते हैं, एक leader of you know legislator party बन जाता है, एक लीडर ऑफ कैंपेन पार्टी, एक दूसरे को साथ लड़ाई का you know वहां हर हर मतलब पंजाब में नहीं, हर कांग्रेस के हर स्टेट में यही हाल है। हम हम सियासत करते हैं मुल्क के लिए, कोई कुछ ना कुछ you know अपनी कौम के लिए करेंगे। नो इस, इस धरती माँ का कर्ज देना है, हम कोई धड़ों की सियासत थोड़ी करेंगे। तो ये इस ये वजह है कि कांग्रेस जो है छोड़ने की नौबत पड़ी।
पीयूष गोयल ने मनप्रीत बादल का बीजेपी में स्वागत करते हुए कहा कि उनके जैसे अनुभवी और सरल स्वभाव के नेता के पार्टी में आने से पंजाब के साथ साथ पूरे देश में बीजेपी निश्चित तौर पर मजबूत होगी और सिखों के साथ बीजेपी का अटूट और आत्मीयता का रिश्ता और ज्यादा मजबूत होगा।
जो मोदी जी का आउटरीच रहा है और जिस प्रकार से आत्मीयता का संबंध रहा है सिख समाज से, उसमें आपके आने से माननीय मनप्रीत सिंह बादल जी, मैं समझता हूं और नजदीकी आएगी सब पंजाब में और देश भर और दुनिया भर के सिखों के बीच में, हमारे बीच में। और मेरा मानना है कि आपके आने से आज भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा एक पंजाब में भी और देश की राजनीति में आगे बढ़ने के लिए एक बहुत स्वर्णिम दिन मैं इस आज को मानता हूं।